मसूर की मांग कमजोर होने से भाव लुढ़क चुके हैं। मसूर में मिलों की मांग कमजोर बनी हुई है, जबकि पुरानी मसूर का आयात बढ़ने के कारण स्टॉकिस्टों द्वारा आयातित मालों की बिकवाली की जा रही है। इससे लगातार भाव में गिरावट देखने को मिल रही है। पिछले दिन मसूर सौ रुपये टूटकर नीचे में साढ़े पैंसठ सौ रुपये से लेकर पैंसठ सौ पिचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल रह गई है। दरअसल कनाडा और ऑस्ट्रेलिया से कमजोर संकेत के कारण घरेलू बाजारों पर दबाव बना है, जबकि देसी मसूर की आवक टाइट है, लेकिन ग्राहकी भी कमजोर है। हालाँकि कनाडा और ऑस्ट्रेलिया से नए मसूर के आयात में अभी कुछ समय है। अक्टूबर से कनाडा का मसूर भारत में आने की संभावना है, जबकि ऑस्ट्रेलिया की मसूर नवंबर में आने लगेगी। वहीं आपको बता दें कि दूसरी ओर 2021-22 के लिए भारत सरकार के चौथे अग्रिम अनुमान के मुताबिक 2021-22 के चौदह लाख नौ हजार टन के अंतिम अनुमान के मुकाबले मसूर का उत्पादन बारह लाख आठ हजार टन होने का अनुमान है। ऐसे में देसी मसूर की कीमतों में ज्यादा मंदी की गुंजाइश कम है और उधर मार्कफेड द्वारा एक लाख टन मूंग बेचने की घोषणा किए जाने से फिलहाल मूंग के दाम थमने की उम्मीद की जा रही है। Bureau report, market times TV.